गर्मियाँ आ गई हैं और गर्मी का प्रकोप दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। जाहिर तौर पर इतना गर्म मौसम किसी को नहीं भाता, लेकिन सृष्टि का चक्र तो चलता रहता है। गर्मी में पानी को अमृत के समान माना जाता है और इस चिलचिलाती धूप में बार बार प्यास लगना स्वाभाविक है। हम मनुष्य तो प्यास लगने पर पानी पी लेते हैं, लेकिन यह मौसम बेचारे बेजुबान पक्षियों के लिए बहुत भारी पड़ जाता है। कई पक्षी तो केवल गर्मी और प्यास के चलते अपना दम तोड़ देते हैं। इसी कारण से श्रीराम कल्याण सोशल एंड वेलफेयर सोसाइटी इस गर्मी में इन पक्षियों की प्यास बुझाने के लिए प्रयास करती रहती है। सोसाइटी पक्षियों के लिए जगह जगह पानी के कसोरे व दाने चुग्गे के लिए बर्तन बांधती रहती है। हर वर्ष गर्मी के मौसम में सोसाइटी के सदस्य अपने लेवल पर मिलकर सार्वजनिक जगहों पर पानी के कसोरे बांधती है और पूरी गर्मी उनमें हर रोज पानी व दाना डालते हैं। सोसाइटी के महासचिव कपिल शर्मा ने कहा कि पक्षियों को पानी की आवश्यकता पीने और नहाने के लिए होती है। वैसे तो पक्षियों में पसीने की ग्रंथियां नहीं होती हैं, इसलिए उन्हें स्तनधारियों की तुलना में कम पानी की आवश्यकता होती है। साथ ही वे श्वसन तथा अन्य क्रियाओं के माध्यम से पानी को निष्कासित करते हैं। गांव जीतगढ़ की नंबरदार रविला देवी ने बताया कि पक्षी पानी व भोजन की आवश्यकता को भोजन और पानी पीकर पूरा करते हैं। कई कीटभक्षी पक्षी भोजन से अपना अधिकांश पानी प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन बीज खाने वाले पक्षियों को पानी की ज्यादा आवश्यकता होती है। छोटे पक्षी तालाबों और नदियों के किनारों से पानी का सेवन कर लेते हैं और पेड़ पौधों से भरे जगहों में रहने वाले पक्षी पत्तियों पर बनने वाली पानी की बूंदों का सेवन करते हैं। लेकिन कई बार पानी के स्रोत कम होने की वजह से कई पक्षी मर जाते हैं। इस गर्मी के मौसम में हम पक्षियों के पीने और नहाने के लिए पानी का प्रबंध निम्न तरीके से कर सकते हैं। एक, सबसे पहले पक्षी को पानी देने के लिए एक उपयुक्त बर्तन को चुनें जिसे आप आसानी से साफ कर सकें। आप अपने घर के बाहर मिट्टी का सतही कटोरा रख सकते हैं ताकि छोटे पक्षी और स्तनधारी भी इससे पानी पी सकें। दो, अगर आपके घर में बगीचा है तो आप अपने घर के पीछे एक छोटी सी स्थायी पूल भी स्थापित कर सकते हैं। बस थोड़ी सी जमीन खोदें और पानी को रोकने के लिए इसके चारों ओर प्लास्टिक या सीमेंट सीमेंट से एक दीवार बनाएं। आप पानी की व्यवस्था करने के लिए इसमें एक पंप पंप भी जोड़ सकते हैं। इससे पक्षियां तपती हुई गर्मी में ठंडे पानी से स्नान कर अपने आप को राहत दे पाएंगे। तीन, कसोरों को छत पर या बगीचे में छायादार स्थान पर रखें। कोशिश करें अधिक ऊंचाई पर रखें ताकि पक्षी बिल्लियों जैसे शिकारियों से सुरक्षित रहें। आसपास प्राकृतिक पर्यावरण बना पाएं तो काफी अच्छा होगा। चार, पक्षियों को पानी के स्थान में नियमित रूप में आने पर कुछ हफ्ते लग सकते हैं, इसलिए धैर्य रखें और साफ पानी को भरते रहें। पाँच, कटोरे को हर दो दिन में साफ करना याद रखें। पानी को बासी न होने दें। यदि पानी की सतह पर हरा शैवाल बनने लगे तो उसे तुरंत साफ कर लें। साथ ही ध्यान रहे पानी पूरा भरा होना चाहिए।
सोसाइटी अध्यक्ष देवी राम कौशिक ने कहा कि आखिर इन पक्षियों को जो आज अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए पानी की समस्याएं आ रही है, उसके जिम्मेदार भी तो हम ही है। हमारे कारण ही आज नदियों का स्वच्छ जल मैला हो गया है। हम मनुष्य अपनी जरूरतें तो पूरी कर ही लेते हैं, परंतु इन मासूम पक्षियों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचते। अगर आज हमारी गलतियों की सजा इन नादान पंछियों को मिल रही है तो हम इस जलती हुई गर्मी के मौसम में उनके लिए पानी का प्रबंध कर अपनी इस गलती का थोड़ी से तो प्रायश्चित कर ही सकते हैं। कौशिक ने कहा कि हर मनुष्य की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी छत, बालकोनी, बगीचा, पार्क व सार्वजनिक स्थानों पर इन बेजुबान पक्षियों के लिए पीने के पानी व खाने के लिए दाने रखने चाहिए। इस मौके पर श्रीराम कल्याण सोशल एंड वेलफेयर सोसाइटी के महासचिव, सचिव, ब्लॉक अध्यक्ष, सोसाइटी के सदस्य व सामाजिक कार्यकर्ता मौजूद रहे, जिनमें ओम प्रकाश, दीपक बिस्ला, अमित बिस्ला, पवन वत्स, राकेश कुमार, रविला देवी, सुनील देवी, दीपक कुमार इत्यादि मौजूद रहे।